How to reset settings in Vivo. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई वीवो का मोबाइल और अगर आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को रीसेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग्स, या फिर हो सकता है आपके फ़ोन में दे रखा हो एडिशनल सेटिंग्स, तो ये ऑप्शन ढूंढ लीजिए। उसके बाद आपको टच करना है। यहाँ पर आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, तो इस पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरह से ऑप्शंस आएंगे, बैकअप डाटा, रिस्टोर डाटा, उसके बाद होगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स और उसके नीचे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है रीसेट ऑल सेटिंग्स, तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स पर टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल का लॉक डालना है, यानी कि जो भी आपने लॉक लगा रखा है अपने फ़ोन में, तो इस तरह से हम डाल देते हैं। उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा नीचे की तरफ रीसेट का, आपको रीसेट पर टच कर देना है। ये करने के बाद आपके वीवो के फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट हो जाएंगी और यहाँ पर आपका इससे कोई डेटा भी डिलीट नहीं होता है, तो आप इसे कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें।